Welcome to my study feed channel. दोस्तों, आज का टॉपिक है सीखने के वक्र के प्रकार, यानी सीखने में कौन कौन से वक्र होते हैं, इसमें उतार चढ़ाव कैसे आता है सीखने में, उसके बारे में आज बात करेंगे। तो जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया है कि सीखना क्या है, सीखना व्यवहार में परिवर्तन है, यानी एक सतत क्रिया है, जीवन प्रयत्न चलने वाली क्रिया है, जन्म के बाद से ही शुरू हो जाती है और मृत्यु प्रयत्न तक चलती है। एंड कहा जा सकता है कि अनुभव एवं प्रशिक्षण के द्वारा व्यवहार में जो परिवर्तन होता है वही सीखना है। ठीक है, तो सीखने की प्रक्रिया जो है एक जटिल मानसिक क्रिया है जो सीखने वाले के स्वभाव, सीखे जाने वाले के कार्य की प्रकृति, समय की अवधि, उपस्थित परिस्थितियां तथा वातावरण के स्वरूप कैसा है उस पर एक प्रभावित करता है कि वो किस प्रकार से उसकी सीखने की गति कैसी होगी, मंद होगी कि तीव्र होगी, उसके द्वारा निर्धारित होता है। तो सीखने का वक्र जो है तीन प्रकार का होता है। ऋणात्मक प्रगति सूचक वक्र यानी Negative Accelerated Curve, दूसरा है धनात्मक प्रगति सूचक वक्र यानी Positive Accelerated Curve, तीसरा है मिश्रित वक्र यानी Combination Of Curve. ठीक है, तो हम बात करते हैं ऋणात्मक प्रगति सूचक वक्र की। ऋणात्मक प्रगति सूचक वक्र वो होता है जैसा कि चित्र में दिख रहा है एक्स और वाई अक्ष पर, ठीक है, कि इसमें सीखने में आरंभ में सीखने की गति जो होती है वो तीव्र होती है और बाद में मंद हो जाती है। जैसा कि वक्र में दिख रहा है कि आरंभ में वो वक्र प्रदर्शित कर रहा है कि सीखने की प्रगति तीव्र है, ठीक है, सीखने की प्रगति तीव्र है एंड बाद में सीखने की प्रगति गति जो है वो मंद हो गई है। तो इक्कीस परिस्थिति में ऐसा होता है जब कार्य, जब जो कार्य वो कर रहा है, जो कार्य वो सीख रहा है, वो सीखने की परिस्थिति है जब कार्य का आसान और पहले का अनुभव हो, ठीक है, जो कार्य वो कर रहा है या सीख रहा है वो कार्य कुछ आसान हो और उस कार्य में उसका पहले से कुछ अनुभव हो, तो इस प्रकार के कार्य में वो जब सीखता है तो पहले उसको सीखने में तीव्र गति होती है, क्योंकि पहले का अनुभव होता है तो सीखने के पहले तीव्र गति होती है, बाद में उसकी गति मंद हो जाती है। ठीक है, तो ये इस प्रकार का वक्र जो है ऋणात्मक प्रगति सूचक वक्र होता है। तो क्या होता है ऋणात्मक प्रगति सूचक वक्र में? पहले सीखने की गति तीव्र होती है, बाद में मंद होती है। ठीक है, और किस परिस्थिति में? जहां कार्य आसान हो, पहले का उस, उस कार्य के प्रति अनुभव हो, तो इस प्रकार का वक्र को ऋणात्मक प्रगति सूचक वक्र कहते हैं। ठीक है, एंड दूसरा है धनात्मक प्रगति सूचक वक्र, ठीक है। धनात्मक प्रगति सूचक वक्र यानी Positive Accelerated Curve, इसमें ऋणात्मक का जस्ट उल्टा होता है। जैसे ऋणात्मक में पहले तीव्र होती है सीखने की गति, बाद में मंद, जबकि धनात्मक में पहले सीखने की गति मंद होती है, बाद में तीव्र। क्यों होती है? क्योंकि यह वक्र यह प्रदर्शित करता है कि धीरे धीरे सीखने वाले व्यक्ति की जो सीखने की प्रगति होती है वो बढ़ती जाती है, ठीक है। सीखने की प्रगति इसमें बढ़ती जाती है, ठीक है, जबकि ऋणात्मक में घटती जाती है, ठीक है। तो धनात्मक क्या होता है, पहले मंद फिर तीव्र, ठीक है। तो यह वक्र प्रदर्शित करता है कि धीरे धीरे सीखने वाले व्यक्ति की जो सीखने की प्रगति होती है वो बढ़ती जाती है। इसमें क्या होता है, ज्यादातर अभ्यास और प्रशिक्षण द्वारा वृद्धि होती है। जबकि ऋणात्मक में क्या होता है कि उसको वो कार्य आसान होता है, उस कार्य के बारे में वो पहले से कुछ अनुभव होता है, लेकिन इसमें नहीं होता है। इसमें अभ्यास, अपने अभ्यास से और प्रशिक्षण द्वारा उस कार्य को सीखता है, इसलिए पहले सीखने की गति मंद होती है, बाद में उसकी गति जो होती है उस कार्य के प्रति वो बढ़ती जाती है, वो तेजी से सीखता जाता है, ठीक है, गति धीरे धीरे बढ़ती जाती है। इस प्रकार के वक्र को धनात्मक प्रगति सूचक वक्र कहते हैं। जैसा कि इस वक्र में दिख रहा है, चित्र में दिख रहा है कि कैसे वो पहले मंद गति से तीव्र गति की ओर जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है मिश्रित वक्र, ठीक है, Combination Of Curve. इस प्रकार के कर्व में क्या होता है, ये सी टाइप का कर्व होता है, देखने में सी टाइप का होता है, सी वक्र द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, बट देखने में यस जैसा दिखाई देता है, जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं कि सी टाइप सी से वक्र द्वारा प्रदर्शित किया गया है, लेकिन सी सी बाद में बार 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 दो बार लिख देंगे तो यस बन जाता है। तो सी वक्र द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, लेकिन देखने में यस जैसा दिखाई देता है, तो इसे यस वक्र भी कहते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन बहुत बार पूछा है कि वो कौन सा वक्र है जिसमें सी टाइप का वक्र बनता है, तो वो मिश्रित वक्र, ठीक है, मिश्रित वक्र, ठीक है। और वह कौन सा वक्र है जिसमें जिसे वो यस वक्र भी कहते हैं, तो मिश्रित वक्र, ठीक है, Combination Of Curve, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, सीखने की क्रिया कभी मंद कभी तीव्र यानी घटता बढ़ता हुआ दिखाई देता है, ठीक है। वक्र प्रारंभ में सीखने वाले व्यक्ति के स्वभाव, सीखे जाने वाले की क्रिया वाले की क्रिया और सीखे जाने वाले संबंधी वातावरण की प्रकृति के आधार पर घटता है फिर बढ़ता है, तो घटता बढ़ता हुआ दिखाई देता है, किसी भी प्रकार का शक्ल ले सकता है, जैसा कि वक्र में आप चित्र में देख रहे हैं, ठीक है, ये कैसे घटता बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो सीखने की प्रक्रिया कभी घटती है कभी बढ़ती है, कभी घटती है कभी बढ़ती है। तो इस प्रकार एक ऐसा समय आता है कि न सीखने में कोई प्रगति होती है सीखने में कोई प्रगति नहीं होती है, उस समय को क्या कहते हैं? और कुछ समय के लिए सीखना जो है वो रुक जाता है, उसको न सीखने में प्रगति हुई दिखा देती है न घटता हुआ, ठीक है, तो उसको पठार कहते हैं, ठीक है। सीखने के वक्र में पठार उस अवधि को दर्शाता है जिस अवधि में सीखने में कोई प्रगति नहीं होती है, कोई प्रगति दिखाई नहीं देती है। तो इसके पठार के बारे में नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। तो इसमें हमने जाना ऋणात्मक प्रगति सूचक वक्र, धनात्मक प्रगति सूचक वक्र, मिश्रित वक्र, तीनों वक्र के बारे में। जैसा कि इसके अंतर्गत कोई भी क्वेश्चन पूछा जाएगा आप आसानी से हल कर लेंगे। तो इसमें कौन सा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वह कौन से वह क्रिया जिसमें सीखने के आरंभ में तीव्र गति होती है और बाद में मंद होती है, वो कौन सी आ, सीखने का कौन सा वक्र है, कौन सा वक्र है जिसमें पहले तीव्र फिर बाद में मंद होता है, उसमें ऋणात्मक है, ठीक है। जहाँ ऋणात्मक क्या होता है, कार्य आसान होता है, पहले से अनुभव होता है उस कार्य में। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह कौन सी क्रिया है जिसमें सीखने की क्रिया जो है आरंभ में मंद और बाद में तीव्र होती है, कौन सा है वो? धनात्मक प्रगति सूचक है। धनात्मक में क्या होता है कि धीरे धीरे सीखने के वाले व्यक्ति की जो क्रिया होती है, सीखने की क्रिया वो बढ़ती जाती है, इसमें अभ्यास और प्रशिक्षण द्वारा। तो वह कौन सी क्रिया है जिसमें अभ्यास और प्रशिक्षण द्वारा विधि होती है, तो धनात्मक प्रगति सूचक में, ठीक है। यही क्वेश्चन है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह कौन सा सीखने का प्रकार है, सीखने का वक्र है जिसमें सी टाइप के वक्र बनता है, तो मिश्रित वक्र। इस और कौन से वक्र को यस वक्र भी कहते हैं, तो मिश्रित वक्र। कौन वह सीखने की क्रिया जिसमें आ, सीखने की जो क्रिया होती है वो घटता बढ़ता रहता है और किसी भी प्रकार का हो सकता है, वो कौन सी सीखने का वक्र है, तो मिश्रित वक्र। तो ये था सीखने के वक्र के प्रकार जो आपको अच्छे समझ में आया होगा। दोस्तों किसी भी प्रकार का क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो सीखने के पठार पे होगा, ठीक है। उसके बाद सीखने के सिद्धांत और जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं स्पोर्ट्स साइकोलॉजी से वो होगा, ठीक है। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।